बात करें यहाँ से सोयाबीन की, तो सोयाबीन की जो फसल है बड़े पैमाने पर भारी बारिश के चलते खराब होती हुई नजर आई है। किसानों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है। किसी किसी किसान की ये हालत भी है सर सोयाबीन में कि उनकी पूरे का पूरा खेत भारी बारिश से नष्ट हो गया, जिसकी वजह से उनकी पूरी सोयाबीन की कटी कटाई फसल जो थी वो भी नष्ट हो गई है। किसानों का इतना नुकसान हो चुका है। लेकिन कुछ किसान ऐसे भी हैं जिनकी कुछ फसल बच बच गई है, लेकिन भारी बारिश होने की वजह से नमी की मात्रा ज़्यादा है और जब नमी की मात्रा ज़्यादा होती है, बारिश ज़्यादा पड़ जाती है सोयाबीन की फसल पर, तो जो फसल है वो दागी हो जाती है और उस, उसका जो रेट है वो थोड़ा कम देखने को मिलता है। और दूसरा, अभी जो सरकार ने फैसला लिया था कि सोयाबीन मील का आयात किया जा रहा है, उसकी वजह से भी सोयाबीन की कीमतों पर एक दोहरी मार पड़ती हुई नजर आ रही है। और सरकार ने अब जैसे कि sarson के फ्यूचर ट्रेडिंग पर रोक लगा दी है, खाद्य तेलों पर स्टॉक लिमिट लगा दी है और उससे पहले पोर्टल भी लॉन्च किया था कि व्यापारियों को, मिलरों को इस पर अपना स्टॉक का स्टॉक के बारे में बताना होगा कि किसके पास कितना स्टॉक है। तो इन सभी स्टेप्स के चलते जो सरकार ने उठाए हैं, जितने भी कदम सरकार ने खाद्य तेल की कीमतों को कम करने के लिए उठाए हैं, वो कहीं ना कहीं खाद्य तेल की कीमतों पर असर डाल रहे हैं। लेकिन असर इतना नहीं है खाद्य तेल पर कि जो कीमतें हैं पहले वाले, जैसे कि इस साल के शुरुआत में थी sarson तेल 130 से 140 रुपए था, तो उस पर बिकता हुआ नजर आया। हालाँकि सोयाबीन की कीमतों में कुछ नरमी हमने आती हुई देखी है, लेकिन किसानों को यहाँ पे सतर्क रहने की ज़्यादा आवश्यकता है, ऐसा अभी जानकारों का मानना है जो किसानों के हित में फैसला लेते हैं। उनका कहना है कि आंकड़े अभी ये बताए जा रहे हैं कि सोयाबीन का उत्पादन पिछले साल के मुकाबले लगभग चौदह फीसदी ज़्यादा रह सकता है, उत्पादन ज़्यादा रह सकता है। लेकिन विशेषज्ञों का, जानकारों का और किसानों का यहाँ पर एक सवाल उठता है सोयाबीन को लेकर कि बुआई के समय बीज था नहीं, ना ही सरकार ने आयात किया, तो बुआई बढ़ी कहाँ से? और अगर ये बुआई बढ़ भी गई है और अगर उत्पादन के आंकड़े ज़्यादा बताए भी जा रहे हैं, तो भारी बारिश ने किसानों का इतना नुकसान किया है कि उत्पादन कम रहेगा ही रहेगा। तो जो आंकड़े हैं वो जितने अभी बताए जा रहे हैं उससे जो उत्पादन है काफ़ी कम ही रहने की आशंका है। और अगर जो फसल मंडियों में आती भी है तो वो भी नमी वाली आएगी अभी। तो किसान चाहें तो sarson की तरह यहाँ पे अपनी फसल रोक कर सुखाकर अच्छी कर सकते हैं, जिसकी वजह से उन्हें आगे चल के जो सोयाबीन है उनका अच्छा दाम मिलता हुआ नज़र आ सकता है। तो किसानों का यहाँ पे सतर्कता बरतने की ज़रूरत है। किसान किसी के अभी बहकाए में ना आए कि सोयाबीन के आंकड़े बढ़ रहे हैं, बढ़ रहे होंगे, लेकिन सिर्फ और सिर्फ उत्पादन के आंकड़ों पर भी सोयाबीन में मंदी तेजी का फैसला नहीं किया जा सकता। खपत के आंकड़े, कितना स्टॉक पहले था, कितना स्टॉक कहाँ जा रहा है, उसके भी आंकड़े इंपॉर्टेंट है, उसके आंकड़े भी इसमें एक खास प्रभाव डालते हैं। दूसरा, अब सरकार भी बायोडीजल बनाने पर जोर दे रही है, उसमें भी सोयाबीन का यूज़ किया जा रहा है, उसमें भी सोयाबीन का इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसकी वजह से जो कुछ स्टॉक है सोयाबीन का वो वहाँ भी डाइवर्ट हो रहा है। तो सिर्फ और सिर्फ उत्पादन के आंकड़े जो जारी किए गए हैं एक जगह बैठकर, उनसे ये पता लगाया नहीं जा सकता कि सोयाबीन में तेज़ी रहेगी या मंदी। किसानों को पता है कि बीज था नहीं, बुआई कम हुई है, सिर्फ एक राज्य में नहीं हर राज्य में बुआई कम हुई है। और दूसरा, भारी बारिश से भी सोयाबीन की फसल को काफ़ी नुकसान पहुंचा है। तो दो फैक्टर ऐसे हैं जो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है और सवाल उठा देने वाले हैं सोयाबीन के उत्पादन के आंकड़ों के ऊपर। तो किसानों को यहाँ पे सतर्कता बरतने की ज़्यादा ज़रूरत है। अब किसानों के ऊपर ये निर्भर करता है कि वो अपनी सोयाबीन की फसल अभी बेचेंगे या फिर रोक के रखेंगे। ये पूरा का पूरा जो निर्णय है ये सिर्फ और सिर्फ किसानों का है कि उनको आगे जाके अभी क्या करना है सोयाबीन के अंदर।